शुरू से उनकी मैं हमेशा यही देखी हूँ कि वो सिंपल लिविंग और हाई थिंकिंग वाले हैं। उनका जीवन का लक्ष्य है जन सेवा, बस जन सेवा। वो दिवाली 2021 की दिवाली हमारी खराब हुई थी, हमारा करवा चौथ भी खराब था, मेरे बच्चे का बर्थडे भी था। जितना उस समय दुख था उससे चार गुना ज़्यादा भी खुशी है। मुझे उस चीज़ का बहुत दुख है कि मैं उनको वहाँ जाके नहीं देख पाई हूँ।
कहते हैं कि एक सक्सेसफुल इंसान के पीछे एक महिला का हाथ होता है। आइए आपको मिलाते हैं उस महिला से जिन्होंने अपने पति को घर पर संघर्ष करते हुए देखा है और आज उनके पति छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम बन गए हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के नवनियुक्त डिप्टी सीएम विजय शर्मा की, जो अभी पहली बार विधायक बने हैं। हालांकि वो पार्टी में लगातार संघर्ष करते रहे हैं, संघर्ष करते हुए जेल भी गए और जेल के दिनों में भी हमने पहले भी उनसे बातचीत की तो वो कहते रहे हैं कि मेरे घर वालों का भी बहुत योगदान रहा है मेरे इस सफ़र में। तो उनके घर वालों से ही जानते हैं। उनकी पत्नी है रश्मि विजय शर्मा, जो सदैव उनके साथ रहती हैं और उनके हर कामों में आपका बड़ा योगदान रहता है। मैम, आपसे जानना चाहते हैं कि अब तो शपथ ग्रहण भी हो गया है, कितना उत्साह है?
बहुत उत्साह है भैया, बहुत अच्छा लग रहा है। ये भगवान से विश्वास तो था कि वो कुछ आगे आएंगे, कुछ अच्छा बनेंगे, कुछ अच्छा पद उनको मिलेगा, पर इतना भगवान देगा ये तो यकीन नहीं हो रहा था। आज भी यकीन नहीं हो रहा था जब उन्हें टीवी पे देखे शपथ लेते हुए, बड़ा अच्छा लगा, बड़ा सुकून मिला है। उनकी 20 साल की मेहनत रंग लाई है।
उनकी उनकी सादगी की चर्चा जोरों पर है भाभी, आप तो उनकी पत्नी हैं, तो आज भी वो शपथ ग्रहण में भी ज़्यादा ताम झाम में नज़र नहीं आए, एक सादे सफ़ेद शर्ट और काले पैंट पे नज़र आए, तो उनकी सादगी के लिए एक धर्मपत्नी क्या कहती है?
बड़ा अच्छा लगता है उनको देख के। और मैं शुरू से उनकी मैं हमेशा यही देखी हूँ कि वो सिंपल लिविंग और हाई थिंकिंग वाले हैं। उनको तामझाम ज़्यादा पसंद नहीं आता, अपने में रहते हैं, मस्त रहते हैं। उनका जीवन का लक्ष्य है जन सेवा, बस जन सेवा, बाकी और कोई उनको कोई चीज़ ध्यान नहीं आती है।
अब तो वो डिप्टी सीएम बन गए हैं, तो डिप्टी सीएम बनने के बाद पहली बार जब कवर्धा आएंगे तो उनके कार्यकर्ताओं का तो उत्साह रहेगा, घर में क्या तैयारी होगी?
भैया घर की तैयारी तो चल ही रही है, वो आएंगे। जैसा कि आपको मैंने अभी बताया था कि वो दिवाली 2021 की दिवाली हमारी ख़राब हुई थी, हमारा करवा चौथ भी ख़राब था, मेरे बच्चे का बर्थडे भी था, तो वो जो दुख का समय था वो एकदम बदल गया है। जितना उस समय दुख था उससे चार गुना ज़्यादा भी खुशी है। हम सब बहुत खुश है, परिवार के लोग नहीं, सभी जनता कवर्धा की पूरी एक एक प्रत्येक जनता बहुत खुश है। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी का माहौल है।
बहुत खुशी का माहौल है। एक पत्नी के तौर पर, एक बेटर हाफ हैं आप उनकी, उनके तौर पर आप उनको कुछ, उनके लिए कुछ अच्छा सोच रही हो या उन्हें कैसे काम करना चाहिए, आपको क्या लगता है कि किस आधार पर उन्हें आगे बढ़ना चाहिए?
भैया पत्नी के तौर पे तो जो वाली बात है वो तो मैं अब इस बात को यहाँ तो नहीं बताऊंगी, जो होगा उनके सामने होगा।
जी, फिर भी उन्हें कहाँ देखना चाहती हैं आप आने वाले समय में?
जी भैया जितना आगे वो बढ़ सकते हैं, आगे और क्या हो सकता है ये आप समझ रहे हैं। वो जहाँ तक जाएंगे मैं उनके साथ चलूँगी और बहुत मुझे खुशी होगी, क्योंकि अभी तो मैं उनको वहाँ तक जाके सपोर्ट नहीं कर पाई हूँ।
हम्म।
मुझे उस चीज़ का बहुत दुख है कि मैं उनको वहाँ जाके नहीं देख पाई हूँ।
हम्म। हम्म।
आगे भगवान कुछ ईश्वर की कृपा रही, वो आगे बढ़ते हैं तो मैं वहाँ तक जाऊँगी और वो खुशी भी हासिल करूँगी जो आज मैं नहीं कर पाई हूँ।
तो वो जहाँ तक जाएंगे मैं वहाँ तक जाऊँगी, ऐसा साफ तौर पर उनका कहना है। हालांकि अब सफ़र लंबा है और चैलेंजेस भी ज़्यादा हैं, क्योंकि जनता की उम्मीदें भी उनसे ज़्यादा हैं। अब आने वाला समय बताएगा कि वो लोगों की उम्मीदों में कितना खरा उतरते हैं और क्या नया आयाम गढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ तक के लिए वेदांत शर्मा।